गुड मॉर्निंग एवरीवन। तो bank nifty के अंदर हमें छोटा सा गैप डाउन नजर आ रहा है, तो यहाँ पे हम कैसा काम करने वाले हैं। अगर हम चार्ट में देखें तो जो सेलर बैठे हैं अच्छे प्रॉफिट में बैठे हैं, तो इनको डायरेक्टली टारगेट मार्केट के अंदर नहीं किया जा सकता। यहाँ पे मार्केट ने ट्रेड करके बायर भी आए होंगे, सेलर भी आए होंगे, लेकिन हम क्या करने वाले हैं, बायर को टारगेट करने वाले हैं। क्योंकि देखिए जब एक ही लोकेशन पे होता है तो टारगेट किसको कर सकते हैं, जो ऑलरेडी मार्केट के अंदर चल रहा है उसके अकॉर्डिंग हम चलने की कोशिश करें, और इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है तो मार्केट के अंदर हम सेल साइड का ट्रेड मार्केट के अंदर बनाने की कोशिश करेंगे, और ऐसा ही कहीं ना कहीं अपना nifty के अंदर प्लान है। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर पोजीशन बनाने वाले हैं। अभी देखिए मैं यहाँ पे एंट्री करने वाला हूँ, मे भी गलत हो सकते हैं और मे भी बहुत अच्छा हमारा एंट्री भी हो सकता है। नाइन हंड्रेड क्वान्टिटी यहाँ पे ऐड करेंगे, उसके बाद अपना यहाँ पे सेकंड पोजीशन बनाएंगे, नाइन हंड्रेड क्वान्टिटी यहाँ पर भी ऐड कर लेते हैं। उसके बाद फाइनली अपना nifty का nifty का वैसे तो ब्रेकआउट हो चुका है, लेकिन ब्रेकआउट के कारण ही मैंने यहाँ पे एंट्री किया है, तो इसमें भी बनेगा। तो काफ़ी ट्रेडर को ये लगता है सर ब्रेकआउट के बाद तो बाय करना चाहिए, तो ब्रेकआउट के बाद वैसे ही अगर आप सिंगल इंडेक्स के अंदर काम कर रहे हो तब आप ऐसा काम कर सकते हो, लेकिन अगर आप बोथ इंडेक्स को एक साथ देख रहे हो तो वहाँ पे मैं जैसा सेटअप बनाता हूँ वैसे मैं काम करने की कोशिश करता हूँ। तो अभी मार्केट के अंदर अपना कुछ प्रॉफिट नज़र आ रहा है। बात कर लेते हैं कि मार्केट के अंदर हमने यहाँ पे पोजीशन क्यों बनाया। देखिए सबसे पहले हमने यहाँ पे सेल साइड का ट्रेड बनाने का क्यों डिसीजन बनाया, क्योंकि हमें नज़र आ रहा है कि यहाँ पे जो सेलर बैठे हैं वो ऑलरेडी अच्छे प्रॉफिट में बैठे हैं, तो इनको डायरेक्ट टारगेट मार्केट के अंदर नहीं किया जा सकता। यहाँ पर मार्केट के अंदर बायर भी बैठे हैं और मार्केट के अंदर सेलर भी बैठे हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करें कि बायर को हम टारगेट करेंगे। ऐसा क्यों करें, हम सेलर को टारगेट क्यों नहीं करें? क्योंकि देखिए मार्केट में अगर सेलिंग आ रहा है तो हमें बायर को टारगेट करना चाहिए। अगर मान लेते हैं अप ट्रेंड में मार्केट होता तब हम क्या कर सकते थे, सेलर को टारगेट कर सकते थे। ये अपना सिंपल डिसीजन है कि मार्केट के अंदर हम बायर को टारगेट करें, इसलिए हमने सेल साइड का ट्रेड बनाया। एंट्री हमने कैसे डिसाइड किया है, क्योंकि कहीं ना कहीं देखिए मार्केट ने क्या किया है, bank nifty में क्लोजिंग प्राइस का रेजिस्टेंस लिया है और nifty ने कहीं ना कहीं क्लोजिंग प्राइस का ब्रेकआउट किया है। तो ये एक हमारा सेटअप होता है कि एक इंडेक्स के अंदर अगर कोई ब्रेकआउट हो जाता है तो वो चांसेस होते हैं कि वो फेलियर में कन्वर्ट हो जाए, और एक इंडेक्स ने अगर कोई रेजिस्टेंस ले रखा है तो वो रेजिस्टेंस लेता हुआ कंटिन्यू काम करे। तो उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पे क्या किया, एंट्री ले लिया। अब मार्केट के ऊपर डिपेंड रहेगा। फिर भी देखिए यहाँ पे एक चांस ये भी था कि बाई चांस अगर ये ब्रेकआउट हो जाता तब यहाँ पे मार्केट अचानक से तेज़ी से मोमेंटम आ जाता, तो वो भी हमें देखना था। तो इसलिए मैं वेट कर रहा था क्योंकि स्ट्रॉन्ग कैंडल अगर बन रहा है तो मैं वहाँ पे चॉइस नहीं लूँगा सेल करने की, मैं वेट कर लूँगा। तो आगे के लिए मैं बता रहा हूँ, अभी के लिए तो कुछ नहीं हो रहा। मार्केट के अंदर अगर बाई चांस कोई बड़ा सा ग्रीन कैंडल बन रहा है, भाग रहा है, तो वहाँ पे आप वेट कर सकते हो कि मुझे ज़रूरी नहीं कि सेल ही करना है, वहाँ पे वेट करो आराम से देखो मार्केट के अंदर अगर दोबारा से कोई रिजेक्शन वगैरह में कन्वर्जन आ रहा है तो फिर वहाँ पे ट्राई करो। तो ऐसे डायरेक्टली मार्केट में कूदना अच्छा नहीं होता। तो मार्केट के अंदर अभी क्या करते हैं, प्रॉफिट लॉस को डिसाइड कर लेते हैं।
मार्केट के अंदर मोमेंटम अच्छा चला है लेकिन प्रॉफिट इतना नहीं बढ़ पा रहा है। तो देखते हैं जब तक ये लो वगैरह क्रॉस नहीं होते ना, यहाँ पे ये जो भी लो वगैरह मार्केट ने बनाए, तब तक बायर के ऊपर प्रेशर नहीं आएगा, और जब तक उनके ऊपर प्रेशर नहीं आएगा तब तक पता नहीं मार्केट अचानक से सेलर को निकालने के लिए निकल जाए, तो वो भी हमें देखना है। तो बायर के ऊपर प्रेशर कब आएगा, यहाँ पे जब मार्केट क्रॉस करे तब जाकर कहीं ना कहीं बायर को ऊपर प्रेशर आना शुरू होगा। तो आपका क्वेश्चन हो सकता है सर जब प्रेशर आए उनके ऊपर तभी हमें मार्केट के अंदर ट्रेड करना चाहिए। देखिए अच्छी बात है, लेकिन वहाँ पे क्या होता है कि अचानक से कोई मोमेंटम आया, वहाँ पे एंट्री हमारा यहाँ पे हो गया, यहाँ पे हो गया, अचानक से हो गया और फिर घूम गया, मार्केट में रिट्रेसमेंट आ गया, तो वहाँ पे प्रॉफिट बनाना मुश्किल हो जाता है। तो थोड़ा सा पहले ट्रेडर को चलना पड़ता है कि एक प्रोबेबिलिटी ऐसी ऐसी यहाँ पे मार्केट के अंदर ट्रेंड कैसा है, वहाँ पे अगर आप कन्फर्म होके जाओगे ना तो वहाँ पे प्रॉब्लम ये होती है कि वो रिस्क बढ़ जाएगा कि अचानक से रिट्रेसमेंट होगा। यहाँ पे ये हो सकता है ट्रेड गलत हो जाए, तो वो आपको डिसाइड करना होता है कि आप कहाँ पर कैसा रिस्क लेना चाहते हो और कैसा नहीं लेना चाहते। तो अभी मैंने रिस्क तो ले लिया कि मुझे लगता है कि मैं थोड़ा सा जल्दी एंट्री करूँगा तो मुझे लगता है कि मैं आसानी से अपना कवरअप कर पाऊँगा, लेकिन अगर मैं गलत हूँगा तब भी मैं आपसे पहले हो जाऊँगा, क्योंकि जो कन्फर्म होकर जो ट्रेड करेंगे कि मार्केट के अंदर जब बायर को टारगेट करेगा तभी जाकर हम ट्रेड बनाएंगे, तो हो सकता है अगर अच्छा मोमेंटम मार्केट के अंदर आना हो तो चलता जाए, लेकिन अगर अच्छा मोमेंटम नहीं आना हो और मार्केट में ऐसे ही एक छोटा सा नीचे निकले फिर ऊपर निकल गया, ऐसा कुछ करना हो तो वहाँ पे मैं तो प्रॉफिट बना के निकल जाऊँगा और जो कन्फर्म होने के बाद ट्रेड बनाएगा उनको प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाएगी। तो वो बेनिफिट जिसको उठाना होता है वो उठा सकता है और नहीं उठाना होता तो वो रह भी सकता है। तो दोनों बातें अच्छी होती हैं। तो वो प्रोबेबिलिटी होती है डे बाय डे में, कभी अच्छा होगा आपके साथ कभी बुरा होगा, तो वो डिपेंड करता है कि आपका डे कौन सा चल रहा है। तो मार्केट के अंदर अभी हम थोड़े बहुत लॉस वगैरह में आ चुके हैं, तो प्रॉफिट लॉस को डिसाइड कर लेते हैं कितना हम रखने वाले हैं। लगभग हम यहाँ पे एक लाख टेन थाउजेंड के आसपास लॉस रहेगा, एक लाख ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास हमारा यहाँ पे प्रॉफिट रहने वाला है। मार्केट के अंदर अगर ये ब्रेकआउट हो गया ना तो फिर जैसे हमने सेल किया तो मे बी दूसरे लोगों ने सेल किया और यहाँ पे ऑलरेडी सेलर बैठे हैं, तो जैसे ही ब्रेकआउट होगा तो हमारे लिए प्रॉब्लम होनी शुरू हो जाएगी। और यहाँ पे मार्केट के अंदर बाय भी किया है और यहाँ पे ऑलरेडी बायर बैठे, तो जैसे ही ब्रेकडाउन वगैरह होगा तो मार्केट के अंदर मुझे लगता है कि बायर को प्रॉब्लम होने वाली है। तो देखते हैं कि इसको क्या होने वाला है। अभी हमने ट्रेड क्यों बनाया अच्छे से, क्योंकि मार्केट के अंदर सेलिंग आ रहा है कहीं ना कहीं, तो उनको हमने टारगेट करने के लिए मार्केट के अंदर सेल साइड का ट्रेड बनाया। हालांकि अभी थर्टी सेवन थाउजेंड के आसपास लॉस नज़र आ रहा है, तो देखते हैं क्या होता है। और nifty ने भी दोबारा से अपसाइड का मोमेंटम करना शुरू कर दिया, तो ये भी कहीं ना कहीं ब्रेकआउट फेलियर में कन्वर्ट नहीं हुआ। तो ये अगर कंटिन्यू भाग गया तो हमारे लिए सबसे बड़ी दिक्कत हो जाएगी। तो देखते हैं क्या होता है। नियर अबाउट यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड का लेवल भी है, सब कुछ यहाँ पे है, तो हमें ध्यान रखना है अपनी ट्रेड का। और अगर लॉस चले तो लॉस लेके निकल जाओ, और अगर प्रॉफिट हो जाए तो बहुत ही अच्छी बात, उसमें भी हम कैप्चर करने की अच्छा मोमेंटम करने की कोशिश करेंगे। तो जस्ट यहाँ पे वेट करते हैं, देखते रहते हैं मार्केट के अंदर क्या चलता है। और अगर ब्रेकआउट हो गया है तब बहुत ही ज़्यादा चांस है कि हम लॉस लेके निकलें, और अगर ये नीचे चला तो बहुत ही अच्छे चांस है कि हम प्रॉफिट मार्केट के अंदर हमारा बन जाएगा। अभी हमें जस्ट वेट करना होगा मार्केट के अंदर। तो यहाँ पे मार्केट के अंदर अपना थोड़ा बहुत प्रॉफिट तो चल रहा है, लेकिन जब तक ये कोई ब्रेक डाउन या ब्रेकआउट नहीं होता तब तक हम कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि ऐसे साइडवेज मोमेंटम के कारण क्या होता है, किसी ने अगर बाय कर रखा है उसे भी खतरा है, किसी ने सेल कर रखा है उसे भी खतरा है, क्योंकि जैसे ही मार्केट में कोई अपोजिट मोमेंटम आएगा उसी साइड के एसएल खाने मार्केट के अंदर शुरू हो जाएंगे। जैसे ही ऊपर निकलता है तो सेलर चले जाएंगे, नीचे निकलता है तो बाहर निकल जाएंगे। तो वही चल रहा है मार्केट के अंदर, कोई चार्ट के अंदर चेंज नहीं है। और nifty अगर गिरेगा तभी bank nifty में गिरावट आ पाएगा। bank nifty अगर थोड़ा बहुत और बढ़ा तो फिर bank nifty गिरना बंद हो जाएगा, क्योंकि फिर मार्केट में अपसाइड के मोमेंटम आने की पॉसिबिलिटी बढ़ जाएगी। जैसे ही हमारा प्रॉफिट भी काफ़ी ज़्यादा मार्केट कम कर रहा है, जैसे ही एक दो कैंडल ऊपर नीचे आते हैं। तो मार्केट में वेट करें, खतरा बढ़ता ही जा रहा है और हमें यही देखना होगा जो चल रहा है, वेट करेंगे। यहाँ पे मार्केट के अंदर अपना टेन थाउजेंड के आसपास लॉस नज़र आ रहा है, इससे भी ज़्यादा चला गया था। लेकिन अब क्या हो रहा है मार्केट के अंदर, देखिए मार्केट में प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है। ऐसा समय आ चुका है जहाँ पे लग रहा है कि नज़र हटी दुर्घटना घटी, क्योंकि मार्केट में देखिए टोटल साइडवेज मोमेंटम हुआ है। तो यहाँ पे बायर सेलर अच्छे बैठे हैं और यहाँ पर ऑलरेडी बायर सेलर अच्छे बैठे हैं, तो जिस तरफ अगर ये निकल गया तो मार्केट में समस्या ज़्यादा हो जाएगी। अभी तक अच्छी बात कुछ नहीं है, एक अच्छी बात है कि nifty एक रेजिस्टेंस लेवल के आसपास आया हुआ है, तो वो देखते हैं कैसे काम करता है या नहीं करता। और bank nifty तो परेशान हमें कर ही रहा है और लॉस भी हमें नज़र आ रहा है। तो जस्ट वेट कर रहे हैं मार्केट के अंदर। बस ये मैं कोशिश कर रहा हूँ कि ऊपर ना निकले, नीचे आ जाए पहले मार्केट, उसके बाद कहीं पे जाता रहे। तो यहाँ पे देखिए मार्केट में अचानक से एक कैंडल बना तो है, अच्छा तो लगा है, अभी बात कर रहे थे और अभी मार्केट में डाउनफॉल हो गया और nifty में भी ठीक ठाक जगह से सेलिंग आ रहा है। तो अगर हमारी यहाँ पे बात बन गई तो बहुत अच्छी बात है और मार्केट के अंदर हमारा प्रॉफिट आराम से बन जाएगा। ठीक है, सेवेंटी वन थाउजेंड के आसपास प्रॉफिट नज़र आ रहा है। ऐसे दो चार कैंडल और मार्केट बनाए, कम से कम ये लो वगैरह क्रॉस करेगा ना तब जाकर हमारी बात बनेगी। ये लो वगैरह हो, ये ये भी क्रॉस हो जाए, ये भी क्रॉस हो जाए। अभी तो मैं ऐसा सोच रहा हूँ, लेकिन ऐसा ना भी हो, कम से कम हमें अच्छा प्रॉफिट मार्केट के अंदर नज़र आना शुरू हो जाए। लगभग हम टारगेट के आसपास पहुँच चुके हैं, नाइन्टी एक लाख के आसपास हमारा प्रॉफिट नज़र आ रहा है। जस्ट वेट करते रहते हैं मार्केट के अंदर और टारगेट वगैरह पहुंच जाएगा तब हम क्या करेंगे, अपना एग्जिट वगैरह प्लान मार्केट के अंदर बना लेंगे। बस साथ के साथ में एक दो कैंडल और निकालें मार्केट और हमारा भी प्रॉफिट आसानी से अचीव हो जाएगा। तो यहाँ पे हम अपनी पोजीशन को कट कर लेते हैं मार्केट के अंदर। अच्छा मोमेंटम हमने कैप्चर कर लिया और टारगेट हमारा रीच हो चुका है, तो एग्जिट ले लेते हैं मार्केट के अंदर। अच्छा का हमारा काम हो गया। अब हम ज़्यादा रिस्क लेके बैठे रहेंगे तो प्रॉफिट बना सकते हैं, लेकिन क्या है कि आसपास एक छोटा सा सपोर्ट लेवल भी है और मार्केट के अंदर हमने ट्रेड क्यों बनाया था वो भी हम समझ लेते हैं, क्योंकि हमें नज़र आ रहा था कि मार्केट के अंदर यहाँ पे जो सेलर बैठे हैं वो ऑलरेडी अच्छे प्रॉफिट में बैठे हैं, तो इनको डायरेक्टली टारगेट करना हमारे लिए ठीक नहीं रहेगा। यहाँ पर मार्केट के अंदर बायर भी थे और मार्केट के अंदर सेलर भी थे, लेकिन हमने बायर को टारगेट किया। क्यों किया? क्योंकि हमें मार्केट के अंदर नजर आ रहा था कि सेलिंग चल रहा है, तो हम यहाँ पे बायर को टारगेट करेंगे। कुछ ऐसा माहौल होता जहाँ पे मार्केट में अप ट्रेंड चल रहा होता, तो वहाँ पे कुछ ऐसा हो सकता था कि हम सेलर वगैरह को टारगेट करें, लेकिन ऐसा चॉइस हमें लेना ही नहीं चाहिए था क्योंकि मार्केट के अंदर सेलिंग चल रहा था। उसके बाद हमारा एंट्री कैसे हमने डिसाइड किया, क्योंकि Bank nifty closing price का रेजिस्टेंस लेके बैठा था और nifty ने क्लोजिंग प्राइस का ब्रेकआउट किया था। तो हमारा यहाँ पे क्या मानना होता है कि एक इंडेक्स के अंदर अगर ब्रेकआउट हो चुका है तो वो फेलियर में कन्वर्ट हो जाएगा और जिसने रेजिस्टेंस वगैरह अच्छे से ले रखा है वो काम करता हुआ मार्केट के अंदर हमें नजर आ सकता है। उसके अकॉर्डिंग हमारा एंट्री बना और बहुत अच्छा हमारा टारगेट मार्केट के अंदर हमें मिल गया। nifty ने भी ठीक ठाक काम किया, ये भी रेजिस्टेंस वगैरह के आसपास लेकर कहीं ना कहीं सेलिंग में आने की कोशिश करा। मार्केट के अंदर पोजीशन हमने कब बनाया था? नौ बजकर ट्वेंटी फाइव मिनट के राउंड पोजीशन बनाया था, दस बजकर दो मिनट के राउंड सभी पोजीशन को मार्केट में काट दिया। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।